जन्वरी की एक भोथी ठंडी सुबे अभी ट्रेन से उतरे ही थे पूरी रात सफर करा था दिल्ली से तो ट्रेन से उतरते ही सीधे पोचगे मोती बजार हरिदवार में नाश्टा करने के लिए सुबे साथ के करीब वक्त था और दुकाने अभी अभी खुणनी शुरू हुई कि लगा के लिए में शुरू हुई भी खुणनी शुरू हुई तो दोस्तों अभी हम खड़े हैं मोती बजार में हरीदवार में हरीदवार का मोती बजार है सोला जन्वरी का दिन है सुबह साथ के करीब का टाइम है काफ़ी ठंड है अभी अभी हमारी ट्रेन रुकी तो हम सीधा यहाँ पर नाश्ते के लिए आगे कि सुषांत कुमार जी के पास है सुषांत कुमार जी के कुछे छोले और मुरादा बादीधा बहुत मश़ूर है तो अच्छा था अभी ठंड का टाइम में तो बंदे उतने नहीं थे हमने काफी अछे से खा लिये हैं तो मैंने का छोटी सीन की वीडियो बना दो तो हने किसीนपतः हिसे लिए तो इसने संट घाता है चूलने है इस समय दिखाना ह气 जो भी चीज मतलब सामने वाले के अनुसार ही बनाया जाती है जी उस अनुसार हम बना के देते हैं अच्छा इसी परकार से यही परिक्रिजिया दाल के साथ की है अच्छा दाल भी दिखाईएगा एक पहले तो मिर्चे बड़ी इच्छी लग रही है यहाँ वाह ये दाल मु अच्छा इली काव और चंडी बगड़ा है अच्छा है अच्छा इनार्ण आफ में यह वान पोस्ते हैं और मोश्धे आफको पसंद आई को आइछ है वही हम इतनी दूसरे आई भी और अमारे को आप मिर्पास आगा हैता हुआ एक बहुआ नहीं बिल्कुल भी तो इनके सुशान जी के मैंने काफी वीडियो बगारा देखी थी एक्चिली फ्रेंकिल स्पिकिंग यूट्यूब पे तो आया यहां पे तो मैंने सुचाया चेक आउट करते हैं तो खाना खाया बहुत अच्छा था और मैंने इनको कमेंट भी कारा मैंने काया वह यूट्यू पे मैंने खाया काफी अच्छा था और फ्रेश था हाईजीनिक था और कुल्चे छोले की जो प्लेट है वो मुझे पढ़ी 70 रुपे की और मुरादाबादी दाल के साथ में कुल्चे अच्छा मैंने उल्टा बता दिया अच्छा और छोले कुल्चे केवल 40 रुपे केवल 40 वो भी बहुत बढ़िया तो जितना मतलब हाई यूट्यूब पे इनकी तो लेकिन ठीक है यह मैं आपको कह सकता हूं कि गल्त नहीं है क्योंकि मैंने खाया मैंने इनको यह नहीं बताया कि मैं वीडियो बनाऊंगा इनका क्या तो अब मैंने खा लिया तो मुझे अच्छा तो कुल्चे छोले और मुरादाबादी डाल खाने के बाद हमने रुक किया मतरा वालों की प्राचीन दुकान का जो की अपने आलू पूडी के लिए मशूर हैं पर अभी सर्दियों का सीजन था और टूरिस्ट वगरा कम थे और काफी ठंड की वज़ा से अभी आलू चील क आलू की सब्जी बनाने की तैयारी ही चल रही थी कितने लोग काटते हो आलू चुंकी आलू पूडी बनने में अभी देर थी तो हमने सोचा क्यों ना गंगा मिया के दर्शन करे जाएं और हम चल पड़े घाट की तरफ विश्णु घाट सुबए आठ बजे यह सूरज निकला है सूरज भी चाज जैसा लग रहा है इतनी ठंड है यहाँ पर मा गंगाजी के दर्शन करिए इतना ज्यादा कोहरा है यहाँ ठंड है यह देखिए मेरा फ्रेंड रिंको पूरा कवर हो रखा है पूरी पूरी तयार है मतरावालों के पूरी खाते है कंची अलदी के लड्डू कर यह बहाई सब आमले के लड्डू है यह ब्ली किलेडओने वरह ने सब्सक्रेचित वाँषा यह इस awfully शोता है एक वौड़ी सब्झेचरी के लगा दो प्लेट अच्छा वह क्या यह वह थो भी आप किया今天 के ऐसाखी है थे अपड़का हैं थी सब्सक्राइक काई एक बुस्त फटिया अब बालबंगत एक प्लेट लगा दी जो पूड़ी पैठने के विवस्त है वो अलग से इस दुकाट में है तो आलू पूडी वाके में बहुत सौदिश थी बट सबसे बढ़िया थी सीता फल या काशी फल की सबजी जो कि अब तक मुझे याद है पर यकीन मानिये सर्दी में भी वो भी कड़कती जनवरी की सर्दी में हरिदवार की सुन्दरता किसी और पैमाने की लगती है ये धुन्दले सा कोहासा कोहरा और पीछे से जाकता सूरज खाली घाट कोई भी टूरिस्ट नहीं एक बहुत ही प्यारी सी निरवता थी उस सुबह में और जो बजार था धीरे धीरे नीन से जैसे जाग रहा था तो हरिदवार की ठंड की ये सुबह अधूरी रह जाती अगर हम वहाँ पे कचोड़ी गर्मा गर्म आलू और गर्मा गर्म गुलाब जामून ना खाते तो यही सब कुछ खाने के लिए हम चल पड़े कचोड़ी की दुकान पे और हम इनके सबसे पहले गर्मा थे हमने इनकी बोनी करी जी जी डाल दिये तेंक यू अब हम अमरिक खाने अमरिक सुबह नाश्ते में नेरा बाग बाग है अमरिक का बाग है अगस्त में उसमें अभी लगे हुआ है पर इतना पके नो चोटे चोटे शोटे से नो तो दोस्तो ये था लेखा जोखा हरद्वार की एक बहुत ही ठंडी सुबह का और साथ ही लजजद्दार स्वादिष्ट गर्मा गर्म खाने का I hope you like the video in case you have liked then do subscribe to the channel